हेलो गाइस, मैं आपको आज रेटिनो के बारे में कुछ अपडेट्स देना चाहती हूँ। जैसे कि बहुत सारे लोगों का सवाल आ रहा था मुझे कि retino a हम कहाँ से बाय करें, ये ऑनलाइन मुझे नहीं मिल रही है या शॉप से नहीं मिल रही है, क्या retino a चेंज कर दी गई है या फिर retino a हमें कौन सा वाला वर्जन लगाना है, या फिर Tretinoin लगाना है या फिर हमें रेटिनो लगाना है। तो आज मैं आपको कुछ अपडेट्स देने वाली हूँ retino a के बारे में। चलिए क्या अपडेट से पहले वो जान लेते हैं। सबसे पहले जो लोग ये सोच रहे हैं कि क्या retino a चेंज कर दी गई है या फिर retino a मार्केट में क्यों नहीं मिल रही है, देखिए मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगी कि a ret gel, ठीक है, जो कि retino a आता था, यहाँ पर आ रहा है A ret gel. A ret gel same salt है जो कि retino a में पाया जाता था। इसमें भी आपको tretinoin एसिड मिल जाएगा सेम सॉल्ट का, जिससे कि आपकी स्किन की प्रॉब्लम ये सेम सॉल्व करेगा, ठीक है। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजिंग हो रही है retino a के बारे में। ये भी आपको विटामिन ए का ही आपको इसके अंदर सॉल्ट मिलता है, सेम आपको सब कुछ मिलता है, सिर्फ आपको यहाँ पर रेटिनो देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा a ret gel, ठीक है। इसमें भी आपको जो है क्रीम फॉर्म में आ जाएगा। जो भी आप परसेंटेज वाला लगाते थे, जैसे कि zero point zero two five percent या फाइव परसेंट या वन परसेंट, जो भी आपको वो सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पर थोड़ा सा अपडेट्स में दे रही हूँ कि बस आपको retino a के नाम पे नहीं मिल पाएगा, कुछ चेंजिंग रहेंगी, ठीक है। फ़िलहाल के लिए आप ए रेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ए रेट जो है आपको सेम काम करेगा जिसके लिए आप लगाना चाहते हैं। A ret gel 0.1% जो काम करती है acne की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, पिंपल्स की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, साथ ही साथ anti aging problem को सॉल्व करने के लिए, जैसे कि रिंकल्स की दिक्कत आ रही है स्किन में, फाइन लाइन्स बन रहे हैं, स्किन में बहुत ज़्यादा jhuriya बन रही है, स्किन के अंदर काफ़ी ज़्यादा कोलेजन जो है वो डाउन हो रही है, ओपन पोर्स की समस्या है, ऐसी सारी समस्याओं के लिए ये a ret gel आपके हेल्प करेगी। और जेल फॉर्म होने के वजह से आपकी स्किन में बहुत ही अच्छे से ये अप्लाई होती है, स्पेशली ऑयली स्किन के लिए। तो ये सारी डिटेल्स मैं आपको बता रही हूँ, ये एक नया अपडेट है। आप चाहे तो ए रेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा, ए रेट का इस्तेमाल करने से पहले इसका भी स्किन टेस्ट ज़रूर कर लेना आप, क्योंकि एक ये ऐसी प्रोडक्ट है जो ओवर the counter लोग लेकर लगाते ज़रूर है, उन्हें बेनिफिट भी मिलता है स्किन में, लेकिन फिर भी मेरा रिकमेंड यही रहेगा कि अगर आप डॉक्टर की सलाह से लगाते हैं या फिर उनकी सलाह से लगाना चाहते हैं तभी आप इसको लगाएं, ताकि आपकी स्किन में कभी कोई दिक्कत आए तो आप अपने डॉक्टर के पास जा सकें। और अपने मन से लगाते हैं तो ये आपके ऊपर रिस्क बनता है कि अगर आपको कोई साइड इफ़ेक्ट हुआ तो आपको आफ्टर that क्या एक्शन लेना होगा। मेरा सलाह यही होगा कि आप डॉक्टर की सलाह से लगाएं तो बेस्ट होगा। अगर आप ओवर the counter जाकर इसको लेते हैं और लगाते हैं तो पहले स्किन टेस्ट ज़रूर कर लें।
और अगर आपको स्किन में कोई भी साइड इफ़ेक्ट होता है तो तुरंत इसको लगाना बंद कर दें और ना ही स्किन पे कोई ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें और तीन दिन तक ना ही कोई फेस वॉश का इस्तेमाल करें। तीन दिन तक आप सिर्फ सिंपल वाटर यानी कि ठंडे पानी का ही इस्तेमाल कीजिएगा ताकि आपके स्किन में किसी भी प्रकार की कोई एलर्जी, स्किन सेंसिटिव ना हो और स्किन अच्छी हो जाए बाद में, ठीक है। तो ये चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और जब मैं आपको इसके बारे में कुछ और अपडेट दे देती हूँ, जैसे कि अगर मैं आपको इसकी प्राइस की बात करूँ तो ये एक सौ अस्सी रुपये का आपको मिलेगा और सेम इसके अंदर सारे इंग्रेडिएंट हैं जो कि retino a में आपको मिल जाते हैं। और जैसा कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कुछ चीज़ें फ्रीज में रख देते हैं, तो इसे फ्रीज में भी मत रखिएगा, जहाँ ऐसी जगह रखिएगा जहाँ पे डार्क हो, यानी कि स्पेस जो है धूप की किरणें वहाँ ना आती हो, तो वहाँ रखेंगे तो बेटर होगा। और साथ ही साथ इसकी जो बेस्ट रिजल्ट के लिए आपको सिर्फ रात में ही लगाना है और दिन में आपको क्या करना है, सनस्क्रीन लगाना है इसके बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए। और मैं आपको इस बार इसको ओपन करके भी दिखा देती हूँ कि इसके अंदर आपको कैसे देखने को मिल जाता है क्रीम। इसके अंदर आपको एक नोट्स मिल जाएंगे जो कि लिखा है, सारे इन्फॉर्मेशन है और गाइडलाइंस है कि आपको क्या ध्यान रखना है, कैसे यूज़ करना है। और मैं आपको सारी चीज़ें बता ही रही हूँ कि आपको किस बात का ध्यान रखना है और कैसे यूज़ करना है। और कुछ चीज़ें आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि इसमें जैसे कि कुछ चीज़ें लिखी गई है कि आपको अपने आँखों के पास नहीं लगाना है, नोज़ के आसपास नहीं लगाना है और लिप्स के आसपास नहीं लगाना है, जिससे कि इरिटेशन ना हो और सेंसेशन ना हो और स्किन बर्न ना हो। तो ऐसी सारी बातें आप ज़रूर ध्यान रखिए। अगर आप चाह रहे हो कि डार्क सर्कल के लिए यूज़ करना है तो बिल्कुल भी ये क्रीम डार्क सर्कल के लिए नहीं बनाई गई है। नोज़ के आसपास कोई इरिटेशन ना हो इसलिए आपको नोज़ के आसपास नहीं लगानी है। लिप्स के आसपास स्किन बहुत सेंसिटिव होती है इसलिए भी आपको लिप्स के आसपास भी ये क्रीम का इस्तेमाल नहीं करना है। मैं आपको इसका ओपन करके भी दिखा देती हूँ कि इसकी क्वालिटी कैसी है। ये देखिए, ये इस तरीके की ग्रीन क्वालिटी में लिक्विड फॉर्म में है। ये ये देख रहे हैं आप, ये लिक्विड फॉर्म में है। जब आप इसको अप्लाई करते हैं अपने स्किन पे बहुत ही अच्छे से ऑब्जर्व हो जाता है। और आप इसको स्पेशली रात में ही लगाएं ताकि दिन में कोई इफेक्ट ना हो, धूप की किरणें आपके स्किन को ख़राब ना करें। और धूप से बचने के लिए आपको सनस्क्रीन का इस्तेमाल करना है। बस इतना सा आपको ख्याल रखना है और कुछ नहीं। और साथ ही साथ इस क्रीम का इस्तेमाल अगर जेल फॉर्म में अगर कोई यूज़ कर रहा है तो वो ऑयली स्किन वाले के लिए बहुत ही बेस्ट होगा। और अगर किसी का ड्राई स्किन है तो इसका क्रीम फॉर्म में भी आता है, आप क्रीम वाला भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का अपडेट आपको कैसा लगा आप ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अगर आपको आज के इस वीडियो से कुछ हेल्प मिल पाई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि आपका प्यार और मुझे सपोर्ट दोनों मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं अपने नए इन्फॉर्मेशन एंड नए गाइडलाइन के साथ। आज के लिए इतना ही, बाय बाय दोस्तों।